आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Identify the pulse point A from the below given diagram. यहाँ पे बोला गया है कि ए, ए जो यहाँ पे गिवन है वो कौन सा पल्स पॉइंट है। तो पहले बात करते हैं पल्स पॉइंट होता क्या है। तो बेसिकली पल्स पॉइंट जो है ये एक ऐसा जगह होता है और या फिर हम लोग कह सकते हैं कि ऐसा पॉइंट होता है इन द बॉडी जहाँ पे क्या होता है कि पल्स रेट यानी हार्ट बीट जो है वो मेजर किया जा सकता है या फिर हम लोग कह सकते हैं काउंट किया जा सकता है। और ऐसे पॉइंट जो है ये बॉडी में बहुत तरह के हैं और सबसे प्रोमिनेंट जो है वो होता है हमारा रिस्ट। रिस्ट वाले पॉइंट को हम लोग किस नाम से जानते हैं? तो उसको हम लोग रेडियल पॉइंट के नाम से जानते हैं या फिर रेडियल प्लस पॉइंट के, पल्स पॉइंट के नाम से। दूसरा आता है जो कि यहाँ पे गिवन है, वो क्या है? वो है हमारा ब्रैंकियल पॉइंट या फिर ब्रैंकियल पल्स पॉइंट। और ये एक ऐसा पॉइंट है जो कि कहाँ पाया जाता है, तो ये एल्बो के आसपास पाया जाता है और यही हमारे क्वेश्चन में भी पूछा गया है। इसको छोड़ के एक दूसरा पल्स पॉइंट पाया जाता है जो कि बिहाइंड द नीज भी होता है और इसके थ्रू भी क्या होता है कि हार्ट बीट जो है वो सुनाई देता है। इन सभी को छोड़ के नेक में भी पल्स पॉइंट होता है जिसको हम लोग कैरोटीड पल्स के नाम से जानते हैं। तो इसी सारे एरियाज को हम लोग पल्स पॉइंट के नाम से जानते हैं, लेकिन यहाँ पे जो गिवन है वो होता है ब्रैंकियल पल्स पॉइंट और उसी को हम लोग यहाँ पे लिख लेंगे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।